And finally and most important चीज़ जो सिर्फ मैं नहीं लेकिन हर किसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, iOS 16 में नो डाउट बहुत सारे नए फीचर्स हमको देखने को मिले, जैसे कि lock screen customization as well as battery percentage indicator उसमें वापस आ गया था, लेकिन उसके साथ वापस आए थे कुछ बग्स एज वेल एज काफ़ी सारे लोगों को बैटरी ड्रेन के इश्यूज भी देखने को मिले हैं। लेकिन अब कुछ ही महीने बाकी iOS 17 में एंड हमारे एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हाई हैं, लेकिन इतने हाई भी मत रखना आपके एक्सपेक्टेशंस। क्यों मैं ऐसे बोल रहा हूँ, आइए बताता हूँ क्या रूमर्स चल रहे हैं, कौन सी Release Date एक्सपेक्टेड है एज वेल एज कौन सी कंपैटिबल डिवाइसेस है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन हर कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले क्या रूमर्स चल रहे हैं iOS 17 के बारे में। तो एक रिपोर्ट की माने फ्रॉम how to iSolved, उसके हिसाब से iOS 17 में कोई भी मेजर यूआई डिजाइन नहीं देखने को मिलेगा, कोई भी नए फीचर्स भी देखने को नहीं मिलेंगे। हाँ, अगर स्टेबिलिटी एंड एफिशिएंसी की बात करें तो वो आपको देखने को मिल सकता है iOS 17 में। एंड सेम कंफर्म किया गया बाय मार्क गुरमैन, जो ये कहते हैं कि इस बार सारे रिसोर्सेज फोकस किए जा रहे हैं वीआर हेडसेट पे। तो iOS 17 Apple के लिए हो सकता है इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा या फिर इतने मेजर फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। अब देखा जाए तो ये एक बैड न्यूज़ है, लेकिन इसी में छिपा हुआ एक गुड न्यूज़ भी है। That is iOS 16 की अगर बात करें तो iOS 16 में काफी सारे बग्स आपको देखने को मिले थे, जैसे कि app crashes, display problems, WiFi disconnections, wallpaper disappear हो रहे थे and most importantly battery drain हो रही थी। तो ये सब प्रॉब्लम्स iOS 16 में हमको देखने को मिले। अब iOS 17 में एप्पल ये फोकस कर रहा है कि इन सब प्रॉब्लम्स को एलिमिनेट कर दे। सो, कहने का मतलब iOS 17 का जो बैड न्यूज है that is हमको कोई भी नए फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन जो गुड न्यूज है वो ये है कि हमको एटलीस्ट वो सब प्रॉब्लम्स फेस नहीं करने पड़ेंगे जो iOS 16 में हमने किए थे। एक और चीज है जो हमको iOS 16.4 से ही देखने को मिल जाएगी, that is अब तक ये होता था कि लोग डेवलपर बीटा प्रोफाइल फ्री में कोई थर्ड पार्टी वेबसाइट से इंस्टॉल करते थे एंड उसको यूज करते थे अपने आईफोन में, लेकिन अब एप्पल ये बिल्कुल नहीं चलाएगा। अगर आपको डेवलपर बीटा प्रोफाइल यूज करना है तो आपके पास होना चाहिए एक डेवलपर अकाउंट जो कॉस्ट करेगा $99 पर एनम। हाँ, अगर पब्लिक बीटा की बात करें तो अनाउंसमेंट के कुछ वीक्स के बाद आप पब्लिक बीटा फ्री में यूज कर सकते हो आपके आईफोन में। सो बेसिकली जो लोग डेवलपर प्रोफाइल फ्री में यूज कर रहे थे उनके लिए एक बैड न्यूज हो सकती है, लेकिन जो लोग पब्लिक बीटा या फिर फाइनल स्टेबल वर्जन यूज करना चाहते हैं उनके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब iOS 17 के रूमर्स तो हमने डिस्कस कर लिए, लेकिन बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो पर्सनली मैं iOS 17 में जरूर देखना चाहूंगा। जैसे कि विजेट्स की अगर बात करें तो इन विजेट्स को आप देख तो सकते हो, लेकिन इनके साथ आप इंटरैक्ट नहीं कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे को म्यूजिक को पॉज करना है, प्ले करना है या फिर नेक्स्ट सॉन्ग पे जाना है, तो मेरे को उसके ऊपर जैसे क्लिक करूंगा मेरा एप्पल म्यूजिक ओपन हो जाएगा, वहां पे जाके मैं चेंजेस कर पाऊंगा, लेकिन इस पर्टिकुलर विजेट में वो चेंजेस मैं नहीं कर पाऊंगा। तो iOS 17 में ये चाहूंगा कि इंटरैक्टिव होम विजेट्स देखने को मिले हमको। नेक्स्ट अगर हम आईफोन 14 प्लस या फिर 14 प्रो मैक्स या फिर जो भी प्रो मैक्स मॉडल्स है उनकी बात करें तो वहां पे हमको बड़ी स्क्रीन देखने को मिलती है, लेकिन इतनी बड़ी स्क्रीन को यूज करने के लिए एटलीस्ट हमको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन तो मिलना चाहिए जो हमको एंड्रॉइड में मिलता है। तो अगर आप एंड्रॉइड में मल्टीटास्किंग करना चाहते हो तो स्प्लिट स्क्रीन दैट इज दो डिफरेंट ऐप्स को एक साथ ओपन करके आप यूज कर पाते हो, लेकिन आईफोन में आपको ये ऑप्शन फिलहाल देखने को नहीं मिलता है। तो जैसे आपको आईपैड में देखने को मिलता है, आई होप आईफोन में आपको सेम ऑप्शन देखने को मिल जाए। नेक्स्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो मैं iOS 17 में जरूर देखना चाहूंगा दैट इज iOS 16 में जो भी बैटरी ड्रेन इश्यूज देखने को मिले, जो भी बग्स हमको देखने को मिले, वो सब iOS 17 में अब नहीं होने चाहिए। तो स्टेबिलिटी के डिपार्टमेंट iOS 17 से मेरे हाई होप्स हैं। नेक्स्ट चीज जो मैं iOS 17 से एक्सपेक्ट करूंगा, जो चांसेस बहुत ही कम है, दैट इज एंड्रॉइड में आपको प्रिडिक्टिव टी नाइन का डायलिंग मिल जाता है, लेकिन आईफोन में आप देख सकते हो यहाँ पे मैं अमित लिखने की अगर कोशिश करता हूँ तो ऑटोमेटिकली अमित वाला जो कॉन्टैक्ट है यहाँ पे पुल आउट नहीं होता है। अब नेक्स्ट एप्पल ने जरूर हमको एक सीरी दिया है जो काम भी करता है, लेकिन 2023 से हमको सीरी से काफी हाई एक्सपेक्टेशंस है। दैट इज हमको ये सीरी ज्यादा बेटर या फिर ज्यादा इन्फॉर्मेटिव चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल सीरी को मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ, write an interesting caption for Instagram. तो बेसिकली सीरी ने किया ये कि वेबसाइट पे सर्च किया एंड यहाँ पे आपको कुछ लिंक्स दे दिए। सो बेसिकली आपको इन सब वेबसाइट्स पे जाना है, इंडिविजुअली जाके सर्च करना है, लेकिन ये तो एआई का जमाना है, हम कुछ ज्यादा एक्सपेक्ट करेंगे सीरी से। सो आई होप iOS 17 में सीरी कुछ अनोखा करे, लेकिन तब तक अगर आप सीरी से कुछ एडिशनल काम करवाना चाहते हो तो एक शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो, जिससे आपका जो सीरी है वो सीरी प्रो में कन्वर्ट हो जाएगा एंड ज्यादा स्मार्ट हो जाएगा। तो वो करने के लिए ये वाला वीडियो जरूर चेकआउट करें। अब फिलहाल जब भी हमको कोई नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ से ड्रैग होके नीचे आप देख पाते हो, लेकिन पर्सनली मेरे को ये लग रहा है कि ये जो नोटिफिकेशन है अब डायनेमिक आइलैंड को ज्यादा यूज करेंगे। दैट इज आईफोन 15 में आपको डायनेमिक आइलैंड तो चारों ही मॉडल्स में देखने को मिल रहा है, प्लस ये दो model that is 14 pro and pro max, तो छह मॉडल्स में जहां पे डायनामिक आइलैंड आपको देखने को मिलेगा, एटलीस्ट वहां पे तो नोटिफिकेशन इन डायनामिक आइलैंड में देखने को मिलने चाहिए। एंड अगर सीरी की भी बात करें तो फिलहाल आप देख सकते हो सीरी का जो आइकन यहाँ पे नीचे आ रहा है, ये भी शिफ्ट होकर डायनामिक आइलैंड में आ जाना चाहिए iOS 17 में। And finally and most important चीज जो सिर्फ मैं नहीं लेकिन हर किसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दैट इज उसके लिए हम सेटिंग्स में आएंगे, यहाँ पे हम आएंगे बैटरी में, एंड यहाँ पे बैटरी हेल्थ में आप देख सकते हो मैक्सिमम कैपेसिटी फिलहाल 100% दिख रहा है। अब ज़्यादातर लोग इस नंबर से काफ़ी डिस्टर्ब रहते हैं। दैट इज मेरे को इतने सारे कमेंट्स आते हैं ये पूछने के लिए कि मेरी बैटरी परसेंटेज 98 हो गई, मेरी 96 हो गई, 80 हो गई, 89 हो गई। तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि आईफोन को ये नंबर यहाँ से हटा ही देना चाहिए सो दैट लोगों की नींद ना खराब हो इस परसेंटेज के पीछे। दैट इज यहाँ पे अगर बैटरी हेल्थ परसेंटेज की जगह पे कोई कलर बेस्ड सिस्टम आ जाए तो लोग चैन की नींद सो पाएंगे। तो फिलहाल फॉर एग्जांपल 80% अगर बैटरी हेल्थ हो जाता है तो एप्पल ये कहता है कि आपको उसको रिप्लेस करा देना चाहिए, तो उसके जगह पे आप यहाँ पे रेड कलर दे सकते हो। तो जब तक ग्रीन कलर दिख रहा है तब तक आपकी बैटरी हेल्थ सही है, एंड जैसे यहाँ पे रेड कलर आ जाए उसका मतलब ये होना चाहिए कि आपको बैटरी आपकी रिप्लेस करा देनी चाहिए। सो, कहने का मतलब हम सबके इंटरेस्ट में एप्पल को परसेंटेज हटा के यहाँ पे कलर बेस्ड सिस्टम कर देना चाहिए इसको। लेकिन ये तो मेरी विश लिस्ट है, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो iOS 17 से? कमेंट करके मुझे जरूर बताना। चलिए तो अब मैं आपको बता दूं iOS 17 के क्या Expected Release Dates है। तो ये अनाउंस हो सकता है एप्पल WWDC 2023 जो होगा जून 2023 में। एंड पब्लिक बीटा की बात करें तो वो आपको देखने को मिल सकता है जुलाई 2023 में। एंड फाइनल स्टेबल वर्जन की बात करें तो वो आपको मिलेगा सितंबर 2023, जिसकी एक्सपेक्टेड डेट है समवेयर अराउंड 12 सितंबर 2023। अब बात कर लेते हैं iOS 17 कौन से डिवाइसेस को सपोर्ट करेगा। तो एक तो हो गई आईफोन 15 की पूरी सीरीज, दूसरी आईफोन 14 की सीरीज, आईफोन 13 की series, iPhone 12 series, iPhone 11 series, iPhone 10s and 10s Max, iPhone 10R, iPhone SE 2020 as well as iPhone SE 2022। लेकिन अगर iPhone 8, 8 प्लस एंड 10 की बात करें तो अगर कोई नए फीचर्स आपको देखने को नहीं मिले तो फिर इन तीनों डिवाइसेस में चांसेस हाई कि iOS 17 का अपडेट मिल सकता है। लेकिन अगर iOS 17 में कोई भारी भरकम फीचर आ गया जो इन सब फोन्स में सपोर्ट नहीं कर पाएगा तो इन that case इन तीन फोन्स को इस पर्टिकुलर लिस्ट से निकाला जाएगा। लेकिन सो फार अगर रूमर्स की माने तो कोई नए फीचर्स तो आने वाले हैं नहीं iOS 17 में, तो इन that case इन तीन मॉडल्स में भी आपको iOS 17 का सपोर्ट मिल सकता है। अब जब iOS 17 की बात कर ही लिए तो iOS 16 की भी एक बात कर लेते हैं, दैट इज iOS 16.5 हो सकता है कि iOS 16 के पूरी फैमिली का लास्ट अपडेट होगा एंड उसके बाद जाके आपको iOS 17 मिलेगा। तो मेजर अपडेट की बात करें तो iOS 16.5 एक लास्ट मेजर अपडेट होगा बिफोर iOS 17 एंड इस पर्टिकुलर वर्जन पे ऑलरेडी एप्पल काम करना शुरू कर चुका है। सो, क्या iOS 17 में कुछ आउट ऑफ द बॉक्स होगा? क्या हमारा बैटरी ड्रेन का प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा? एनीवेज ये तो सिर्फ टाइम ही बताएगा, लेकिन आप एक चीज मेरे को जरूर बता सकते हो कमेंट करके कि iOS 17 से आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए, चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।